CBSE Worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 7 maths का सिक्स चैप्टर, इसका नाम है the triangles and its properties, उसकी exercise 6.3 सॉल्व करेंगे। इससे पहले की एक्सरसाइजेज की वीडियो अपलोड हो चुकी है, अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको chapterwise Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। Question number 1, find the value of the unknown x in the following diagrams. तो यहाँ जो डायग्राम्स दिए हैं उनके अंदर जो एक्स की वैल्यूज है वो आपको बतानी है। तो बेसिकली एक्स हो गया, 50 डिग्री हो गया, 60 डिग्री हो गया, ये सब क्या है, Triangle के इंटीरियर एंगल हैं। और एक प्रॉपर्टी होती है जो ये कहती है कि किसी भी Triangle के इंटीरियर एंगल्स का जो सम होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। यानी इन तीनों को आप ऐड कर लोगे तो वो 180 डिग्री के बराबर होगा। इसको हम angle sum property of triangle कहते हैं। तो आप लिखोगे by angle sum property of a triangle x plus 50 degree plus 60 degree equal होगा 180 डिग्री के। तो 50 डिग्री और 60 डिग्री को ऐड कर लोगे 110 डिग्री आ जाएगा। इसको राइट साइड भेज दोगे तो x equal 180 degree minus 110 degree, इससे x की वैल्यू 70 डिग्री आ जाएगी। सेकंड वाले पार्ट में देख लो, x आपको निकालना है, ये 90 डिग्री या 30 डिग्री, सम कर लो 180 डिग्री के बराबर होगा। तो यहाँ पर x की वैल्यू 60 डिग्री आ जाएगी। थर्ड वाले पार्ट में x की वैल्यू 40 डिग्री आएगी। फोर्थ वाले पार्ट में देखो सिर्फ एक एंगल की वैल्यू दी है और बाकी दो की वैल्यू नहीं दी और दोनों x हैं, तो वही काम करेंगे, सम करेंगे हम, x plus x plus 50 degree equal 180 degree. x और x को ऐड कर लोगे तो आपका 2x हो जाएगा, 50 डिग्री को राइट साइड भेज लो तो 2x आपका 130 डिग्री हो जाएगा। X की वैल्यू यहाँ से 2 जाके उधर डिवाइड हो जाएगा, 130 को 2 से डिवाइड करोगे तो आपका 65 आ जाएगा, तो x की वैल्यू 65 डिग्री आ गई। फिफ्थ वाले पार्ट में देखो तीनों ही हमारा x दिया हुआ है, तो तीनों को ऐड कर लो, 3x equal 180 degree, x equal 180 degree divided by 3, तो x की वैल्यू 60 डिग्री आ जाएगी। ये वाला स्टेप चाहो तो आप स्किप कर देना, 3 से डिवाइड करते हुए दिखाने वाला, या चाहो तो लिख दो। सिक्स वाले में देखो एक आपको x दिया हुआ है, दूसरा 2x दिया है और एक 90 डिग्री दिया है, तो जो दिया है सिंपल उसको ऐड करना है, x plus two x plus ninety degree equal one eighty degree, तो x plus two x आपका 3x आ जाएगा, 90 डिग्री को राइट साइड भेज दो तो 3x आपका 90 डिग्री आ जाएगा, x की वैल्यू आपकी 90 को 3 से डिवाइड करोगे 30 डिग्री आ जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारा हो गया। Question number 2, find the values of the unknowns x and y in the following diagrams. तो x और y की वैल्यूज आपको बतानी है। फर्स्ट वाले पार्ट की बात कर लें तो ये हमारा x है और ये y है। x कैसे निकलेगा? आपने पढ़ा है कि जो एक्सटीरियर एंगल है वो बराबर होता है अपोजिट इंटीरियर एंगल्स के सम के, यानी ये जो 120 डिग्री है ये बराबर होगा x प्लस 50 डिग्री के, यानी एक्सटीरियर एंगल से जस्ट लगा हुआ जो इंटीरियर एंगल है उसको छोड़ दो तो बाकी यही दो इंटीरियर एंगल हुए, इनका सम करना है तो एक्सटीरियर के बराबर होगा। आप लिखोगे sum of interior opposite angles equal exterior angle x plus 50 degree equal 120 degree, यहाँ से x की वैल्यू 70 डिग्री आ जाएगी।
अब y निकाल लेते हैं। Angle sum property of triangle ये कहती है कि इंटीरियर एंगल जो होते हैं Triangle के, उनका सम 180 डिग्री के बराबर होता है। तो आप लिखोगे by angle sum property of a triangle x plus y plus 50 degree equal 180 degree. X तो हम निकाल चुके हैं, तो y प्लस x हमारा 70 degree plus 50 degree equal 180 degree. अब इन दोनों को ऐड करके राइट साइड भेज दो, तो 180 डिग्री माइनस 70 प्लस 50 आपका 120 डिग्री होता है, तो y की वैल्यू यहाँ से 60 डिग्री आ जाएगी। फर्स्ट वाले पार्ट का आंसर हो गया। सेकंड वाले में देखो, यहाँ पर x पहले नहीं निकलेगा, x निकालने के लिए हमको y चाहिए होगा। Y कैसे निकलेगा, मैंने आपको बताया कि जहाँ पर x बने तो ये वाला एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, तो ये y और 180 डिग्री वर्टिकली अपोजिट एंगल है तो इक्वल होंगे, तो y आ जाएगा तो x भी आ जाएगा। ध्यान रहे आपका ये जो 80 डिग्री है ये एक्सटीरियर एंगल नहीं है जहाँ पर इन दोनों का सम कर दो और 80 के डिग्री के बराबर आ जाए, ऐसा नहीं होगा। जो एक्सटीरियर एंगल है वो ये वाला होगा, यानी हम क्या करते हैं किसी भी साइड को बढ़ा देते हैं। जैसे मान लो ये वाली साइड है, इसी को हमने आगे बढ़ा दिया, तो अब ये जो एंगल बनेगा ये एक्सटीरियर एंगल होगा। तो मान लो ये z है तो z इक्वल होगा x प्लस फिफ्टी डिग्री के, या फिर आपने ये वाली जो साइड थी इसको बढ़ा दिया तो ये वाला जो एंगल होगा इसको अगर हम चलो z मान लेते हैं तो ये z इक्वल होगा x प्लस फिफ्टी डिग्री के, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, इस साइड को भी हम यहाँ से यहाँ बढ़ा दे रहे हैं और ये वाले साइड को भी हम यहाँ बढ़ा दे रहे हैं, इन बढ़े हुए साइड के बीच में एंगल बनना है, तो ये वो एक्सटीरियर एंगल नहीं है जिसकी प्रॉपर्टी हमने सीखी है। तो फर्स्ट वाला पार्ट आई होप आपने नोट डाउन कर लिया होगा, मैं इसको हटा देता हूँ। आप लिखोगे y equal 80 degree because vertically opposite angles. Y आ गया, अब x के लिए एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो। By angle sum property of a triangle x plus y plus 50 degree equal 180 degree. Y हमने निकाला 80 डिग्री, सॉल्व करने पे x की वैल्यू 50 डिग्री आ जाएगी, तो x आपका 50 degree, y 80 degree. Second part हो गया। थर्ड वाला पार्ट देख लो। अब यहाँ पर ये जो x है ये एक्सटीरियर एंगल है, क्योंकि हमने इस वाले साइड को आगे बढ़ा दिया तो बढ़े हुए साइड और एक साइड के बीच में जो एंगल बनेगा वही हमारा एक्सटीरियर एंगल होगा। तो ये x 50 डिग्री और 60 डिग्री के सम के बराबर होगा। तो इस तरह से आप x निकाल सकते हो। चाहो तो y आप पहले निकाल लो एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के कि 50 degree plus 60 degree plus y आपका 180 डिग्री के बराबर होगा। चलिए पहले x ही निकाल लेते हैं। आप ऐसे भी कर सकते हो कि x निकालने के बाद y को इस तरह से निकाल सकते हो ना कि ये जो आपके x और y हैं ये लीनियर पेयर्स हैं, यानी एक स्ट्रेट लाइन हमने बनाई, ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर दी। अब ये और ये जो एंगल होंगे ये लीनियर पेयर होंगे और इनका सम 180 डिग्री के बराबर होता है। तो आप कैसे भी निकाल सकते हो। By angle sum property of a triangle y plus fifty degree plus sixty degree equal 180 degree. यहाँ से y की वैल्यू 70 डिग्री आ जाएगी। अब आप लिखोगे x plus y equal 180 degree because linear pair, ठीक है। आप वैसे भी कर सकते हो जैसे मैंने बताया आपको एक्सटीरियर एंगल वाला सम। यहाँ मुझे ये छोटा लग रहा है तो मैंने ऐसे ही कर दे रहा हूँ। Y हमारा 70 डिग्री आया तो वैल्यू पुट कर दिया हमने। यहाँ से x की वैल्यू 110 डिग्री आ जाएगी। तो x हमारा 110 डिग्री आ गया, y 70 डिग्री आ गया, थर्ड वाला पार्ट हो गया।
फोर्थ वाले पार्ट में देख लो, यहाँ पर इंटीरियर एंगल दो आपके अननोन है, तो सबसे पहले आपको कोई एक वैल्यू निकालनी पड़ेगी। यहाँ पर हम पहले एक्स निकाल लेते हैं, क्योंकि ये देखो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बनना है। अब अगर आप वाई पहले निकालना चाहते हो तो उसके लिए आपको ये वाला एंगल चाहिए होगा, क्योंकि ये आपका एक्सटीरियर एंगल है और इसका और इसका सम इस वाले एंगल के बराबर होगा। इसको निकालने के लिए ये आपका लीनियर पेयर बनेगा, इसको इसको ऐड करोगे 180 डिग्री के बराबर होगा, तो इतनी झंझट करने की जरूरत नहीं है। सीधे सीधे जो हमको दिख रहा है कि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर एक क्रॉस बनना है, तो क्रॉस में ये वाला एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, एक्स आ जाएगा, तब आपका काम हो जाएगा। लिखोगे x equal 60 degree because vertically opposite angles by angle sum property of a triangle x plus y plus thirty degree equal 180 degree. X हमने निकाल लिया है 60 डिग्री, 60 डिग्री और 30 डिग्री को ऐड करोगे 90 डिग्री आएगा, राइट साइड भेज दो तो y की वैल्यू 90 डिग्री आ जाएगी। x आपका 60 डिग्री आ गया, y 90 डिग्री आ गया, फोर्थ वाला पार्ट हो गया। फिफ्थ वाले पार्ट में आप देखोगे तो y इक्वल होगा 90 डिग्री के वर्टिकली अपोजिट एंगल, फिर एंगल सम प्रॉपर्टी आप लगा देना, तो ये x और ये x और ये y इनका सम कर दो तो 180 डिग्री के बराबर होगा, x और x आपका 2x हो जाएगा, y अभी हमने निकाला 90 डिग्री, तो x equal 90 degree divided by two, x की वैल्यू यहाँ से 45 डिग्री आ जाएगी, तो x आपका 45 डिग्री आएगा, y आपका 90 डिग्री। अब ये सिक्स वाला देखो, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आप देखोगे तो कोई एंगल नहीं दिया, कैसे निकालें, लेकिन ध्यान से देखो, ये वाला पेयर देखो, ये क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो आप लिखोगे x equal y because vertically opposite angles. तो अब ये वाला एंगल क्या होगा, यहाँ पर भी देखो तो ये x और ये वाला जो एंगल है वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो ये आपस में इक्वल होंगे। और अभी हमने लिखा कि x इक्वल है y के, यानी इसको हम y मान सकते हैं। इसी तरह अगर हम इस वाले एंगल की बात करें तो यहाँ पर ये x और ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो x और ये वाला जो एंगल है वो इक्वल होगा, और x इक्वल टू वाई हम जानते हैं तो इसको हम y लिख सकते हैं। अब सारे इंटीरियर एंगल आपके y y y आ गए, तो एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के y की वैल्यू निकाल लोगे और y और x इक्वल है तो हो गया काम आपका। अब यहाँ पर आप स्टेटमेंट लिखोगे therefore vertically opposite angles of other angle x, जो दूसरे वाले एंगल x हैं, ये वाला एंगल हो गया और ये एंगल x हो गया, इसकी बात कर रहे हैं, will also be equal to y, ये भी क्या होंगे, y के बराबर होंगे। So all the interior angle of this triangle equal y, तो सारे ही इंटीरियर एंगल क्या हो जाएंगे, y। By angle sum property of a triangle y plus y plus y equal 180 degree, 3y equal 180 degree, तो y की वैल्यू आ गई 60 degree. Also x equal y, therefore x equal 60 degree. अब ये भी तो हमने स्टार्टिंग में देखा था कि x इक्वल y के है, तो y की जो वैल्यू आई है वो x के बराबर होगी, यानी x इक्वल 60 डिग्री, तो x 60 डिग्री आ गया, y भी आपका 60 डिग्री आ गया। तो क्वेश्चन नंबर 2 हमारा कंप्लीट हो गया और इसी के साथ ही एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई।
class 7 की और भी वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मोर पे क्लिक करना है, फिर से मोर पे क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, यहाँ आपको WhatsApp Channel का लिंक मिल जाएगा, तो इससे आप मेरे WhatsApp Channel से ज्वाइन हो सकते हो। डोंट वरी, आपका नाम और फोन नंबर किसी को विजिबल नहीं होगा। WhatsApp Channel पर नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेंगी। फिर एक्सरसाइज और ट्राइडीज के सोल्यूशन देखने तो मेरी वेबसाइट है ई स्टडी वाला डॉट कॉम, उसका लिंक भी है, वहाँ से आप विजिट कर सकते हो। और नीचे आओगे तो class 7 maths की chapterwise Playlist का लिंक आपको मिल जाएगा। जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करोगे तो चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। इसी तरह और भी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा।